हेलो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट लेकर आया हूँ भर्ती के रिगार्डिंग। सर्व शिक्षा अभियान में बहुत ही अच्छी भर्ती है, तो आप इसमें फॉर्म ज़रूर भर दें। अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो इस मौके को हाथ से न जाने दें, क्योंकि आपका काफ़ी दिनों से इंतज़ार था इस भर्ती के लिए। और जिनके पास आठवीं पास है वो भी आवेदन इसमें कर सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा मौका है। और जो बेरोज़गार हैं, जिनको रोज़गार की तलाश है, तो उनके लिए तो ये इम्पोर्टेंट भर्ती है, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी आपकी इसमें और आसानी से आप पर मंथ बाईस हज़ार रुपये कमाएंगे। तो आप इसे भर सकते हैं अपनी योग्यता के अनुसार। तो हम इस वीडियो में पूरी डिटेल आपको देने वाले हैं, कैसे आवेदन करना है, कैसे फॉर्म भरना है और आपकी इसकी डेट कितनी है और कितना पैसा मिलता है इसमें, कैसे फॉर्म भरना है, सब डिटेल आपको मिलने वाली है, क्या योग्यता रहने वाली है। चलिए देख लेते हैं। तो देखेंगे आप इसे पंद्रह मार्च मार्च 2024 से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया था इसका। अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो आप इस मौके को हाथ से ना जाने दें, क्योंकि भर मतलब पद बहुत कम है, लेकिन आपको इसमें फॉर्म भरना चाहिए। इसमें कोई एग्ज़ाम नहीं होगा। पहली बात तो यह है इसमें कोई एग्ज़ाम नहीं होगा और ओनली इंटरव्यू के आधार पर मेरिट बनेगी। तो आपको क्या है कि आपका योग्यता के अनुसार इंटरव्यू होगा। तो आप जान ही रहे हैं कि अगर आठवीं पास इसमें योग्यता मांगी है तो इंटरव्यू किस लेवल का होने वाला है। तो आप इजीली इसे पास कर सकते हैं। तो आपको कैसे आवेदन करना है चलिए जान लेते हैं। तो कितने पद हैं किस पोस्ट के लिए और क्या-क्या योग्यता है। तो यहाँ पे देखेंगे पंद्रह मार्च से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया था और इसे आप एक अप्रैल तक, यहाँ पे देखेंगे एक अप्रैल, एक अप्रैल 2024 शाम पाँच बजे तक आप इसे सांझ शाम को पाँच बजे तक आप फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा, क्योंकि आज ही लास्ट डेट है। इसलिए मैंने आपको बताना इम्पोर्टेंट समझा। जो नहीं भर पाए हैं इसे भर दीजिए। और यहाँ पे देखेंगे क्या क्या योग्यता है, तो बीएड होनी चाहिए या एलटी समकक्ष यहाँ पे देखेंगे पीसीएम में होनी चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में। तो उनके लिए जनरल में एक वैकेंसी है। अब आप सोचेंगे एक वैकेंसी है, यहाँ पे देखेंगे अनारक्षित सॉरी अनुसूचित जाति और जनजाति में यहाँ पे एक वैकेंसी है कुल। और यहाँ पे देखेंगे इसकी आयु सीमा है अधिकतम पैंतालीस वर्ष है और पच्चीस वर्ष न्यूनतम है। तो और यहाँ पे बाईस हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा आपको। दूसरी देखेंगे आपको यहाँ पे विज्ञान में होना चाहिए जे वी सी, जिसे आप समझ रहे हैं, तो यहाँ पे उनके लिए भी बीएड या एलटी में होना चाहिए। और यहाँ पे उनके लिए एक जनरल में वैकेंसी है और एक है ई डब्ल्यू एस में। और यहाँ पे एक देखेंगे अनुसूचित जाति और जनजाति में है, तो टोटल तीन वैकेंसी हैं। इसमें भी आयु सीमा इतनी है पच्चीस से पैंतालीस और बाईस हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी। अब देखेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वैकेंसी ई डब्ल्यू एस में यहाँ पे स्काउट गाइड में शारीरिक शिक्षा या बी पी एड या सी पी एड, इसमें आप देख सकते हैं अपनी योग्यता के अनुसार। लेखाकार के लिए चाहिए, क्या चाहिए, एम एस। तो यहाँ पे देखेंगे वाणिज्य में स्नातक या एम एस ऑफिस का ज्ञान होना चाहिए, एम एस ऑफिस का ज्ञान, या यहाँ पे देखेंगे ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो यहाँ पे कंप्यूटर की योग्यता मांग ली गई है। इसमें भी आपकी दो वैकेंसी हैं, एक जनरल में है, एक है ई डब्ल्यू एस में, और इसमें भी वेतन आपको ग्यारह हज़ार रुपये दिया जाएगा। उसके बाद देखेंगे मुख्य रसोईया, इसके लिए बहुत से स्टूडेंट का इंतज़ार था। तो आप देख सकते हैं एक ही वैकेंसी है केवल जनरल में, तो इसके लिए सभी कैटेगरी वाले अप्लाई कर सकते हैं। जनरल वाली वैकेंसी पर सभी कैटेगरी वाले अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें योग्यता मांगी गई है कक्षा आठ। वैकेंसी तो कम है, लेकिन आपको इसमें फॉर्म भर देना चाहिए, क्योंकि आपको मैं बता दूं इसमें कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है। इस फॉर्म को भर दीजिए, होगा तो सही और नहीं होगा तो भी सही, क्योंकि देखो यहाँ पे क्या है कि योग्यता मात्र आठवीं पास, तो किस लेवल का इंटरव्यू होने वाला है आप सभी सम, समझ ही रहे हैं। तो आप इसे नहीं भराए तो भर दीजिए, पैसे कम मिलेंगे तो ये पैसों को मत देखिए, पैसे अलाउंस वगैरह मिला के सब कुछ अधिक पैसे मिलते हैं। उसी प्रकार सहायक रसोईया, इसमें भी कक्षा आठवीं पास मांगा है और इसमें देखो यहाँ पर लिखा है साफ साफ संक्रामक रोग से ग्रस्त नहीं होना चाहिए, तो ये ध्यान रखना। टोटल वैकेंसी बहुत कम है, दस वैकेंसी है टोटल। अब यहाँ पे देखेंगे आप इसकी ऑफिशियल साइट पर जा कर के आप फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा। जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पर ये ऑफिशियल साइट दे रखी है, इस ऑफिशियल साइट पर जाके इस फॉर्म को डाउनलोड करके और इसे टाइम से भर दीजिए। और यहाँ पे देखेंगे आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूँ कैसे फॉर्म भरना है। तो ए फोर साइज का पेपर डाउनलोड करना है, जो फॉर्म भरना है आपको, और जो योग्यता मांगी है उसके अकॉर्डिंग आप अपनी योग्यता उसमें फिल करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे ये कुछ इस प्रकार का फॉर्म है जो आपको भरना है। तो यहाँ पे कैसे भरना है देख देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको फ़ोटो भी लगाना है, जैसे कि फ़ोटो चाहिए पासपोर्ट साइज़। उसके बाद आवेदन का नाम यहाँ पे अभ्यर्थी का नाम डालना है। और यहाँ पे देखेंगे अंग्रेजी के बड़े अक्षरों में डालना है, न कि छोटे अक्षरों में भी लिख देते हैं, तो आपको ध्यान देना है इसमें। और हिंदी में भी नाम मांगा है, ठीक है। और यहाँ पे जन्म तिथि, उसके बाद यहाँ पे आयु सीमा को मतलब जो कितने दिन कितने महीने हो रहे हैं आपकी एज को, उसके बाद पिता का नाम, जाति, और एड्रेस डालना है, एड्रेस डाल दीजिएगा अपना परमानेंट। उसके बाद आपको देखो हाई हाई स्कूल है, जिनके पास हाई स्कूल डाल डाल देंगे यहाँ पे। इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट डाल देंगे। स्नातक, प्रशिक्षित स्नातक, उच्च प्राथमिक स्तर की टीईटी परीक्षा पास की है। और अन्य अन्य में आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपके पास है तो आप इसे फॉर्म को यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। और जो सोच रहे हैं कि जैसे हमारे पास आठवीं पास है तो आप अपने अकॉर्डिंग वहाँ से फॉर्म डाउनलोड कर लीजिए ऑफिशियल साइट से, ठीक है। और इस फॉर्म को आज ही लास्ट डेट है तो आज ही अप्लाई कर देना है। और आपको मैं बता दूं, जैसे कि यहाँ पर इन्होंने साफ साफ लिखा है किस प्रकार सिलेक्शन होने वाला है। तो देखो कैसे कैसे फॉर्म भरना है आपको। यहाँ पे देखो साफ साफ दिखाई लिखा है इन्होंने, यहाँ पर साफ साफ लिखा है उन्होंने कि दो लिफाफा पे यहाँ पे चालीस चालीस रुपये का टिकट, डाक टिकट लगाना है, तब इसे भेजना है, ठीक है। तो इसे इतना ऐसा करना ना भूलिएगा। तो आप इसे फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा।